तर्मांतरण अने लव जिहाद ना किस्ताओ वधी राशे, तेरा आज मामले जानकारी मडी रेचे कावेक संसा अगेलावी छे विश्व उम्या फाउंडेशन के जिमना द्वारा एक खास कारेक्रम नूपन आयोजन करवाबावी उशे केरर ती आर्श विद्या संसाना फाउंडर आचारिय मनोजी तेमत धर्मांतरण अने लव जिहाद ना भोग बनेली युवतियों अमदाबाद आवी अने जाकरूती फैलावानी काम केरी करी अमदाबाद पहुचे नी केरर नी चारे दिकरीय पोता नी साथे थैली आप विती ने जनावी आओ प्रयांतम ने जनावी उके लव जिहाद नामनू एक शडियंतर चाली रहूँछे जेनाथी दिकरीयों दूर रहूँजोए तक मैं जो पा पताजी बोल रहे तो उसे रेस्पेक्ट से सुन रही थी तो उस वक्थ से लेकर मैं अगेंस्ट बोलने शुरूँ थी राव एक बार माता जी को मारा भी था क्योंकि काफिर है काफिर माता है और काफिर बना ऒूलने आप फूड वागेरा ना ले सकती थी और ऐसे करके यह लाइफ बदलने शुरू की मेरे बीहेवियर में मेरे इंट्रेक्शन में मेरे पैरंट्स के साथ मेरे बाईयं के साथ इंट्रेक्शन बहुत काम होगने शुरू की कनवर्जन सेर्फ लाओ जिहाद के दौरा नहीं होता है। लाओ जिहाद is one of the many ways जिससे वो लोगों को हमारे लड़कों को लड़कों को ही नहीं, लड़कों को और लड़कों को भी ट्रैप करके step by step indoctrinate करके radicalize करते हैं। सबसे पहले वो target करेंगे किसी ना किसी एक strategy से, वो जरूरी नहीं ही कि love trap हो, वो किसी भी तरह का strategy हो सकता है, लेकिन it is definitely followed by the second and most important step which is indoctrination यानि कि brainwashing, वो हमारे धर्म के खिलाफ ऐसे सवाल उठाएंगे जिसका जवाब या जिसका उत्तर हमारे बच्चों को या फिर हमारे संसात्वरा आत्या सुधी मां साथेचा बसूर जिली यूती ने परत लावानों दावू करायो तो, तो बिज़ी तरफ विश्वमिया फाउंडेशन द्वारा पण आमुद्दे चिन्ताफ्यक थायती, आने आपलेकार ना किसा बाद दिकरियोंने जुईती तमाम बदत वि संस्था ने करे तो विश्वमिया फाउंडेशन हम्मेशा एमनी साथे उभूर्यवा तई आर छे, एमनी बद्धीज बनती मदद करवा पण तई आर छे, जिथी करी ने ये लोको यातना भोगवता हुए ने ये वस्तुनी जो आपनना जान ना था है, तो अमे यू मानिये से के आपने भी क्याक न क्याक आमा गुनेगार छी है.